तो कहानी की शुरुआद 1991 न्यूयोक सिटी से होती है जिदर पुलिस डेटेक्टिफ मैट एक बार में बैठा होता है कि तभी तीन लुटेरे बार्टेंडर पर गंतान देते हैं और पैसों की मांग करते हैं बार्टेंडर के काफी मना करने पर वो से गोली ठोक देते हैं गोल लुटेरा गाड़ी से निकल कर दोड़ने लगता है मगर एक गोली उसके पैर पर लगती है वो फिर भी लड़क खड़ाते होई सीड़िया उतरने लगता ही है कि मैट उसे भी एक गोली ठोक कर उसका भागना हमेशा के लिए बंद कर देता है इसी के साथ 8 साल बात का सीन द बताता है कि कल उसकी वाइफ को किसी ने किड्नैप कर लिया था मैंने फिरोते की पूरी रकम भी दे दी थी फिर भी किड्नैपर ने मेरी वाइफ को मार दिया तुम किड्नैपर को ढूंडो और उसे मेरे हवाले कर दो मैट कैनी के घर को देखता है और उसे उसके काम के बार और आफर भी करता है मैट इस ओफर के बारे में कुछ सोचता है फिर कैनी को मना करके बाहर निकलाता है बाहर बैठे पीटर को मैट कहता है कि अगर मुझे पता होता कि तुमारा भाई ड्रग डीलर है तो मैं यहां कभी नहीं आता मूवी के अगले सीन में मैट एक चर्च के और यह बताते होई कैनी रोने लगता है वो मैट को बताता है कि उस दिन वो अपने घर में सोया हुआ था कि तब यह कॉल आती है कॉल उठाने पर किर्नेपर ने कहा कि तुमारी वाइफ मेरे पास है यह कहकर उसने फोन काट दिया तो मैंने सारे घर को चेक किया पर वो कही पूछता है की तीधर केनी के पूछ UP पास है। आगे किडनैपर कैनी से कहता है ठीक है अब तुम कार को यहीं छोड़ दो और पैदल चल कर रिचर्ड स्ट्रीट तक जाओ और वहां पांच मिनट रुकने के बाद वापीस यहीं आओ तुम्हें तुम्हारी वाइफ कार में ही बैठी मिल जाएगी कैनी बिलकुल ऐसा ही करता है वापीस कार के पास आकर वो कार में देखता है तो उसके वाइफ कार में नहीं होती जिदर फोन बूत की घंटी फिर बचती है किडनैपर कैनी से कहता है तुम्हारी वाइफ तुम्हें तुम्हारे घर पर ही मिलेगी काफी हडबड़ी में कैनी जल्दी से अपने घर पर पर उसकी वाइफ घर पर भी नहीं होती। कर चला जाता है क्योंकि कैनी को ये टेप रिकॉर्डर अपनी वाइफ के टुकडों के पास ही मिला था। दोनों ने एक जैसी ड्रेस पहन रखी थी। वो दोनों एक वैन पर आये थे और उन्होंने कैरी को ब्ल्यू वैन में खीचा और उसे लेकर चले गए। सीन कट होता है। मैट एक लाइबरेरी में पुराने न्यूस पेपर की क्लिप्स देख रहा था। जिसमें की उसे शेहर में हो रही किड्नैपिंग मडर के एक फिक्स पैटन के बारे में पता चलता है। वही मैट की मुलाकार एक टीजे नाम के लड़के से होती है। टीजे एक पुराने केस की जानकारी निकालने में मैट की मदद भी करता है। और इस केस में बिलाज टुकडो में ही मिली थी। ये एक मैरी नाम की लेडी थी। जिदर हाल ही में हुए लीला नाम की कॉली स्टुडेंट के किड्नैपिंग और मडर केस की जानकारी मैट को देता है। जिसके कुछ टुकडे डस्ट्विन में और कुछ गृण वूट कबरिस्तान के तलाब में मिले थे। और बात रही आई विटनेस की तो लीला को भी एक ब्ल्यू वैन में तीन लोग किड्नैप करके ले गए थे। और अगले ही दिन मैट ग्रीन वुट कबरिस्तान में जाता है वहां मैट जॉनिस नाम के आदमी से मिलता है। पूछता है कि तुम यहां क्या कर रहे हो तो टीजे कहता है मैं भी तुमारी तरह जासूस बनना चाहता हूं। मैट के पूछने पर वो बताता है कि वो उन तीनों में से किसी का चेहरा नहीं देख सका। जिदर मैट खेड़की से सामने जॉनिस को बिल्डिंग से बाहर निकलता देखता है वो लीला की मंगेतर की बिल्डिंग से निकल कर जॉनिस की बिल्डिंग के चछत पर जाता है। जिदर मैट देखता है कि यहां से लीला के मंगेतर का अपार्टमेंट साफ साफ देखाई देता है कि तब ही जोनिस मैट को अपनी बिल्डिंग के चछत पर खड़ा देख लेता है। जोनिस मैट को चाको दिखा कर कहता है तुम सब जानी चुके हो तो तुम यहां से जिन्दा नहीं जा सकते। द्रग्स डेपार्टमेंट में काम करने वाला बताया। वो लिला को मार देंगे जिदर मैट जोंस से उन दोनों का नाम पूँचता है तो जोंस पक्षियों को दाना डालने के एक हम बाद मैट को बताता है कि एक का नाम रे है और फिद जोंस छत से कूद कर आतम हत्या कर लेता है आगे रे और इलबर्ट वैन में बैट कर अपने अगले शिकार को देख रहे होते हैं वो एक ड्रग डीलर की बेटी होती है इदर मैट कैनी से मिलता है और उसे बताता है वो दुख किर्णेपर हैं और वो ड्रग डीलर्स को टार्गिट करते हैं तुम अकेले नहीं हो जिसकी वाइफ को उन दोनों ने मारा है उन दोनों को ड्रग डीलर्स की जानकारी डी अपार्टमेंट से मिलती है। मैट एक दरवाजे के पीछे छिफ जाता है वो आदमी जैसे ही दरवाजे से अंदर देखता है मैट एक घूसा मार के उसे गिरा देता है कि तभी एक वाइट वैन वहां कर रुकती है और एक आदमी वैन से निकल कर मैट को अपना पुलिस बैच दिखाता है बैच देखकर के भाई पीटर से पूछ लो जब पीटर नशे में अपने घर आता है तो पीटर देखता है मैट वहां पहले से ही उसका इंतजार कर रहा है वो मैट से वहां आने का कारण पूछता है मैट लैंब की रोशनी दिवार की तरफ करता है और कहता है मैं तुमारी वोल से और वो बिना कपड़ों की हैं पीटर और कैनी के वाइफ के बीज अफेर था मैट पीटर से पूछता है क्या तुमने कैनी की इंफोर्मेशन डी डिपार्टमेंट को दी थी यहां पीटर बताता है मेरी नाम की पुलिस आफिसर ने मुझे पकड़ा था इसले बचने के लिए कैनी की जानकारी दी थी मैट उसे बताता है डी ए डिपार्टमेट से कैनी के फायल किड्नैपर तक पहुँझ गई और कैनी के वाइफ का किड्नैप हुआ सिर्फ तुमारी वज़े से कैनी के वाइफ मारी गई इस बात को सुनकर पीटर रोने लगता है, मैट पीटर से कहता है तुम अपने भाई को बोलना कि मैं उसका काम अब नहीं करूंगा और कल उसके पैसे लोटा दूंगा वहीं दूसरी तरफ टीजे पर दो लड़के हमला करते हैं और उसका बैग वा पैसा चीन कर भाग जाते हैं मैट के अपार्टमेंट का रिसेप्सिनिस्ट मैट को टीजे के फोन आने की जानकारी देता है मैट टीजे से मिलने हॉस्पिटल जाता है और टीजे को बताता है कि क्रिमिनल्स को मारते हुए उसके हाथ से एक बच्ची की मौत हो गई थी और तब ही से मैंने अपनी जोब छोड़ दी आगे किड्नैपर उसी ड्रग डीलर की लड़की को उसी के घर में घुसकर किड्नैप कर लेते हैं हॉस्पिटल में टीजे को मैट दुआरा दिये गए कपड़े जूते और एक सेलफ़ोन मिलते हैं अगली सुबा मैट कैनी के पैसे लोटाने कैनी के घर जाता है पर वहाँ कैनी नहीं पीटर मिलता है जिदर पीटर मैट को बताता है कि कैनी के एक दोस्त की लड़की को किड्नैप कर लिया गया और मैट पीटर को लेकर ही उस ड्रग डीलर के घर जाता है और उसे बताता है बहुत लेडिस को किड़नेप करके उनकी हत्या करी है जिन में से कैनी की वाइफ भी दी शायद अब तक उसने तुमारी बेटी को मार भी दिया होगा तबी रे का फोन ड्रग डिलर के पास आता है मैट ड्रग डिलर से फोन ले लेता है और किड़नेपर रे से कहता है तुम्हें पैसे तभी ही मिलेंगे जब लड़की सई सलामत हो और उसे एक खरुच भी नहीं आई हो और मैट फोन काट देता है ड्रग डिलर मैट से बूचता ह तुमने ऐसा क्यों कहा? मैट कहता है तुमारी लड़की को जिन्दा रखने का सिर्फ यही एक रास्ता है पैसे ना मिलने के डर से वो तुमारी लड़की को जिन्दा रखेगा मैट जिदर टीजे को फोन करके उसे अपने अपार्टमेंट से एक बॉक्स लाकर पीटर को देने के लिए कहता है इदर रे मैट से कहता है मैं तुमसे वादा करता हूँ कि लड़की जिन्दा है रे मैट से कहता है मैं बात तो नहीं करवा सकता पर तुम कुछ ऐसा पूछो कि तुम्हें यकीन हो जाए कि लड़की जिन्दा है जिदर मैट लड़की के पिता से ऐसी कोई बात बताने के लिए कहता है जिसका जवाब सिर्फ और सिर्फ लड़की दे सके ड्रग डिलर मैट से उसके अभी का डॉग और इस डॉग से पहले वाले डॉग का नाम पूछने के लिए कहता है इधर टीजे मैट का बॉक्स लेकर पीटर के साथ निकल जाता है और रे मैट को डॉक्स के नम बताता है, लड़की के पिता और मैट को यकिन हो जाता है कि लड़की जिन्दा है, टीजे पीटर को बॉक्स ना देकर मैट के पास आकर उसे बॉक्स देता है, जिदर टीजे इन सभी को बैग में पैसे रखते हुए देखता है, मैट उपर के नो पहुंच जाते हैं मैट टीजे को गाड़ी से बाहर ना निकलने का आदेश देता है और कैनी और पीटर गन लेकर कबरों के पीछे चिप जाते हैं जिदर मैट पैसो का बैग लेकर आगे बढ़ता है और कुछ देर बाद रे और एलबट अंदेरे से निकलते हैं रे ने तो ल पर वो यहां से जाने लगता है इदर वैन में अलबट पैसो को चेक कर रहा था और उसे नकली नोटों के बारे में पता भी चल जाता है और एलबट रे को नकली नोटों के बारे में जानकारी देता है कि मैट अपनी गन निकालता है और दो गोलिया रे पर मार देता है कि त पीटर दूसरी तरफ से घेरने के लिए भागता है तभी रे पीटर को गोली माड़ देता है और पीटर वहीं गिर जाता है मैट भी रे पर गोली चलाता है रे को गोली लग भी जाती है मगर तब भी वो वैन में बैट कर वहां से निकल जाता है मैट और कैनी पीटर के पास प पर पहुंच जाता है Albert तो Ray को घर के अंदर ले जाता है कि तब ही TJ का फोन बचता है और वो Matt को बताता है कि वो kidnappers के घर के बाहर है वहीं घर के अंदर Ray Albert से first aid box लाने के लिए कहता है पर Albert पैसो का bag लेकर basement में चला जाता है इदर Matt और Kenny भी TJ की बताई location पर चल देते हैं basement में तो Albert नोटो को चेक कर रहा होता है उपर से गायल Ray भी नीचे आ जाता है और TJ भी खिडकी से basement में इन दोनों को देख रहा होता है Albert Ray को एक कुर्सी पर बिठाता है और एक पतली वायर से उसका गला दवाने लगता है इस दिर्शे को देखकर TJ वहाँ से भाग जाता है अब Kenny और Matt भी इस घर पर पहुंच जाते हैं और Albert को पकड़े लेते हैं Matt basement में देखता है जहारे मरा हुआ मिलता है इदर Kenny Albert को गोली माने वाला होता है लेकिन Matt उसे कहता है इसके खिलाफ काफी सबूत है इसे पुलिस के हवाले कर दो पर Kenny Matt से कहता है नहीं इसे मैं ही सजा दूँगा और Matt ये सुनकर TJ को लेकर घर से निकल जाता है Kenny फिर Albert के सिर पर बोतल से मारता है और Albert भ्योश हो जाता है Kenny अलबट को काटने के लिए बेस्मेंट में जाकर इनके हत्यार को देखने लगता है कि अलबट को होशा जाता है और वो खुद को छुडाने लगता है इदर Matt TJ को एक कैब में बिठा कर उसे घर बेज देता है और Kenny को देखने के लिए किरनेपर्स के घर आता है घर में चारू तरफ खून बिखरा होता है और Kenny कहीं दिखाई नहीं देता Matt बेस्मेंट में जाता है सीड़ो पर उसे Kenny दिखाई देता है कि तबी Matt का पैर फिसलता है और वो नीचे गिर जाता है Matt तुरन Kenny की तरफ देखता है तो वो कई टुकडों में होता है अब Kenny भी मारा जा चुका था जिदर Matt एकदम से सतर्क हो जाता है पर Albert उसी पतली वायर से Matt की गरदन को दबाने और काटने लगता है और Matt गन के पीछे की तरफ से फाइर करते हुए अपने आपको छोड़ा लेता है इधर Albert अपने धारदार हत्यार से Matt पर हमला करता रहता है कि तब है Matt को Ray की जेम में एक टीजर गन दिखाए देती है Matt टीजर गन लेने Ray की लाश के पास जाता है Albert मैट पर धारदार हत्यार से हमला करता है Matt हर्टता है और वो वर सीदे Ray की लाश पर पड़ता है मौका पाते ही Matt टीजर गन Albert के लगा देता है Albert एक जोरदा जटके से गिरता है अंतिम बार Matt अपनी गन उठाता है और Albert का भेजा उड़ा देता है और इसी के साथ ये मिश्ट्री सस्पेंस मूवी खताम होती है थैंक्स फूर वाचिंग